दोस्तों आपको टेस्ट का रूल तो पता होगा, आपको क्वेश्चन पढ़ने के बाद तीन या चार सेकंड दिए जाएंगे उत्तर पता करने के लिए। प्लीज़ अपना स्कोर नीचे कमेंट में ज़रूर बता के जाना। अब फोकस टेस्ट पर पहला क्वेश्चन देखते हैं हम। बक्सर की लड़ाई के बाद बंगाल के नवाब की गद्दी पर किसे बैठाया गया? आपको दिए जाते हैं तीन या चार सेकंड। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मीर जाफर को बैठाया गया था। बक्सर की लड़ाई के बाद बंगाल के नवाब की गद्दी पर मीर जाफर को बैठाया गया था। याद कर लेना। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। भारत में पहली यूरोपीय बस्ती किस स्थान पर स्थापित की गई थी? आपको दिए जाते हैं तीन या चार सेकंड। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कोची में स्थापित की गई थी। याद कर लेना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया? आपको दिया जाते हैं तीन या चार सेकंड और बेहद इजी क्वेश्चन, आपके एग्जाम में बहुत बार रिपीट हुआ है क्वेश्चन। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, Swami Dayanand Saraswati ने कहा था वेदों की ओर लौटो। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद जरूर कर लेना, एग्जाम में बहुत बार रिपीट हुआ है क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। अठारह सौ इकसठ में इंडियन मिरर समाचार पत्र का संपादन व प्रकाशन किसने किया? आपको दिया जाते हैं तीन या चार सेकंड। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D, Manmohan Ghosh और रविंद्रनाथ टैगोर ने किया था इंडियन मिरर समाचार पत्र का संपादन और प्रकाशन अठारह सौ इकसठ में। याद कर लेना, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। मेरे पास खून पसीना और आंसू के अतिरिक्त देने के लिए कुछ भी नहीं है, ये किसने कहा था? आपको दिए जाते हैं तीन या चार सेकंड। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, चर्चिल ने कहा था मेरे पास खून पसीना और आंसू के अतिरिक्त देने के लिए कुछ भी नहीं है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। अखिल भारतीय व्यापार संघ कांग्रेस का प्रथम अध्यक्ष कौन था? आपको दिए जाते हैं तीन या चार सेकंड। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, Lala Lajpat Rai Akhil Bharatiya Vyapar Sangh Congress का प्रथम अध्यक्ष थे। याद कर लेना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। स्वतंत्रता के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? इस क्वेश्चन को अंडरलाइन कर लेना, आपके एग्जाम में बहुत बार रिपीट हुआ है। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, J B Kripalani थे दोस्तों। अंडरलाइन कर लो, इंपॉर्टेंट है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल राइट है, जे बी कृपलानी स्वतंत्रता के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष थे। याद कर लेना। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। निम्न में से फूट डालो और राज करो की नीति किसने अपनाई थी? आपको दिया जाते हैं तीन या चार सेकंड। आपने लगाया ऑप्शन नंबर सी, इसका बिल्कुल राइट है, लॉर्ड कर्जन ने कहा था दोस्तों फूट डालो और राज करो की नीति अपनाई थी दोस्तों लॉर्ड कर्जन ने। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। निम्नलिखित में से सबसे प्राचीन एवं प्रमाणिक पुराण कौन सा है? आपको दिए जाते हैं तीन या चार सेकंड, अंडरलाइन कर लेना, एग्जाम में पूछा जा सकता है क्वेश्चन। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मत्स्य पुराण दोस्तों सबसे प्राचीन एवं प्रमाणिक पुराण है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। अखिल भारतीय किसान सभा का आयोजन सर्वप्रथम कहाँ पर हुआ था? आपको दिए जाते हैं तीन या चार सेकंड और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है ये।
इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, लखनऊ में हुआ था अखिल भारतीय किसान सभा का आयोजन, लखनऊ में हुआ था पहली बार। याद कर लेना, इंपॉर्टेंट है। दोस्तों हमने आप सभी को हिस्ट्री के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करा दिए हैं टॉप टेन। अब आप सभी को बताना है आप सभी के टेन में से कितने उत्तर राइट हैं। नीचे कमेंट में अपना स्कोर जरूर बता के जाना, आप सभी के दस में से कितने आए हैं। आप सभी के दस में से दस आते हैं तो आप सभी की तैयारी बहुत अच्छी है। आप सभी के लिए हम डेली इंपॉर्टेंट वीडियो ला रहे हैं, तो कोई सा वीडियो मिस ना करें आप सभी। प्लीज़ आप वीडियो को शेयर कर देना। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करते जाना और चैनल पर नए हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आप सभी बगल वाली घंटी दबा देना। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। जय हिंद।